आज का ये वीडियो थोड़ा सा छोटा होने वाला है लेकिन जानकारी बहुत ही बड़ी है जो जानकारी में आप लोगों को बताने जा रहा हूं ये सबको पता होनी चाहिए आज हम बात करेंगे हमारे शरीर में उर्जा के सिद्धान्द की यानि एनर्जी की वो भी कुछ खाते पीते हैं जो भी भूजन करते हैं हमारे शरीर में मौजूद अर्वो तंतु अपना काम करना शुरू कर देते हैं यानि सिंप्ली हमारा शरीर एक फैक्टरी की तरह है हमने जो भी कुछ खाया पिया होता है यानि हमारे शरीर उपी फैक्टरी में अर्वो उर्जा नीन में संग्रेत होती है यानि जब आप सोते हो तो सोते समय आपके शरील में वो उर्जा संग्रेत होती है आपके अगले दिन के कारे के लिए यानि आप फिसिकली जो भी एक्टिविटी करोगे उसके लिए आपको उर्जा तो चाहिए ही होती है इसलिए अच्छी चीन के बाद आपका शरीर फ्रेश और एक्टिम महसूस करता है और अगर आप परनयाम करते हैं तो ये उर्जा जाकती है और आपकी धर्णा से हमारे शरीर की उर्जा केंद्री धूती है अब बात करते हैं अध्यात्म की आज पूरी दुनिया ध्यान में डूपती जा रही है जाता तर लोग मेडिटेशन करने लगे हैं ये सब कुछ विनावजय नहीं हो सकता भारत में तो ये धार्मिक प्रथा मानी जाती है लेकिन आज यूरोपिन कंट्री ध्यान में डूपती जा रही है और इसका सांटिफिक लॉजिक यह है कि ध्यान से यानि मेडिटेशन से ह हमारे शरील की उज़ा ऊपर की ओर चड़ती है हमारे मस्तिक्ष की ओर जाती है और भै यानि डर से ये उज़ा सुकुरती है ये आप प्रैक्टिकल कुद भी करके देख सकते हैं जब आपको डर लगता होगा तो आप नोटिस करना कि आप सुकुरने लगते हैं आपके आपने आपको छोड़े से कमरे में बंद करना चाहते हैं, अंधेरा करना चाहते हैं, तो डर में यह उर्चा सुकुर्ती है, और काम वासना में यह उर्चा किस तरह से काम करती है, जब आप कामोग होते हों, तो यही उर्चा नीचे की और आती है, आपके सेक्स सेंटर के जरी और जब आप प्रेम में होते हैं, याद रखना यहां में काम वासना की बात नहीं कर रहा हूं, यहां में प्रेम की बात कर रहा हूं, एक फिलिंग की बात कर रहा हूं, तो इस अवस्ता में यह उर्चा विस्त्रित होती है, फैलती है, जबी तो जब आप प्रेम वाली फिलिं meditation यानि ध्यान में जब समाधी वाली अवस्ता आती है तो ऐसे में हमारे शरीर की energy यानि उर्जा किस तरह से काम करती है समाधी वाली अवस्ता में हमारे शरीर की उर्जा विराड के साथ एक हो जाती है यानि हमारे शरीर की उर्जा या कहें आत्मा इस ब्रह्मान में विलीन हो जाती है और इसलिए कहा जाता है कि ना तो आत्मा मरती है और ना जन्मती है जो मर सकता है जो मरा ही हुआ है वही मरता है हमारे शेरिर में मौझूद आत्मा यानि एनर्जी ब्रह्मार की एनर्जी के साथ विलीन हो जाती है तो बस दोस्तो आज का वीडियो बहुत ही छोटा था लेकिन जानकारी बहुत ही बड़ी थी इस जानकारी में पूरे भगवत गीता का सार है अगर जानकारी पसंद आयो तो इस वीडियो को जाधा स्याधा शेर करना और आपके लाइक्स बताएंगे कि आपको ये वीडियो कितना पसंद आया और अगर चैनल कर पहली बार आये हो तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब भी कर सकते हो क्योंकि मैं इसी तरह की इंफर्मेटिव वीडियो आपके लिए लाता रहता हूं तो मिलता हूं किसी अगली जानकारी में तब तक के लिए बाबाए